अमेजन नदी और अमेजन जगल तमाम रहस्यों से भरे हुए हैं। लोग अमेजन जगल में मौजूद रहस्य में पेड़ों की बात करते हैं। खतरनाक जरीले जीओं की बात करते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे वहाँ पर ना बन पाने वाले पुल के बारे में और बताएंगे कि आखिर ऐसा क्यों है कि इतनी एडवांस टेकनोलोजी होने के बावजूद भी आमेजर नदी पर पुल क्यों नी बन पाए हैं आज तो दुनिया ने इतनी तरक्की कर लिए कि लोग बीच समुदर में भी पुल बना देते हैं दोस्तों आज हम मशीन और आर्टिफिसल इंटेलिजेंस की यूग में जी रहे हैं एक से एक बड़े पहाड़ों और नदियों पर पुल और हाईवे बनाये जा रहे हैं प्रवतमाला से निकल कर पूरू की और बैती हुई आटलन्टिक महसागर में मिलती है अमेजन की 11 सफ से अधिक सहायक नदियां हैं जिन में से 12 नदियों की लंबाई 15,000 किलो मीटर है इसके अलाओ दुनिया के समुद्रों में जितना मीठा पानी जाता है उसमें अमेजन का योगदार 20% होता है अमेजन नदि के किनारे पर 9 देशों के लगबग 3 करोड़ लोग बसते हैं यहाँ देश ब्राजिल, बोलिविया, पेरू, इक्वाडोर, कोलंबिया, वेनुजूला, गयाना, फ्रेंच गयाना और सुरी नाम हैं जिन में दो तिहाई आवादी लोगों की है आज के आदुनिक तकनिकों और सांदार इंजिनरिंग की दुनिया में ये काफी अजीब लगता है कि अमेजन पर पुल कभी नहीं बनाया गया अमेजन नदी पर पुल बनाने में कई चुनोतिया हैं जिसमें सबसे बड़ी चुनोती है मौसम क्योंकि शुस का मौसम में नदी इतनी चुड़ी नहीं होती कि उस पर पुल बनाया जाए लेकिन जैसे बरसात का मौसम आता है तो नदी का पाने 30 फिट तक बढ़ जाता है और 3 मिल की क्रॉसिंग 30 मिल की हो जाती है अमेजर नदी के साथ दिक्कत यहाए कि यहाँ जब बारिस होती है तो यह अनुमान कोई नहीं लगा सकता कि कौन सा किनारा बचेगा और कौन सा डूबेगा तो ऐसे में सबसे बड़ी दिक्कत यहाए कि आखिर पुल बने तो बने कहां मानलों की एक बार को पुल बना कर तयार भी कर दिया गया और बरसात में उसके आगे पिछे वाले किनारे पाने में डूब गए तो फिर यहाँ पुल किस काम बचेगा इसके लाओं अमेजर नदी के किनारों के जमीन बहुत ही नरम मिट्टी से बनी हुई है जो लगातार पानी से कम जादा होती रहती है इसके लाओं नदी में मलबे और पानी वाली घास और वनस्पतियों के छोटे छोटे दूब भी बने हुए है हालांकि आज की आधुनिक तक्निक के साथ इन चुनोतियों को पार करना असंभो नहीं है दरअसल यहाँ पुल की जरूरत ही नहीं है ऐसा इसलिए क्योंकि एक तो यहाँ की जो आबादी है वा काफी फैल हुई है और यहाँ सड़के बेहत कम है यहाँ के लोग अपने ट्रवल के लिए कार और बाइक से जादा बोट को यूज करते हैं लेकिन ऐसा नहीं कि यहाँ कभी पुल बना ही नहीं अमेजन की सबसे बड़ी सहायक नदी नेगरों में 2010 में दो मिल लंबा केबल ब्रिज बनाया गया था जो ब्राजिल के मैनावस और एरान डूबा शहरों को जोडता है इस पुल से दोनों सारों के लोग बड़े खुश थे वैसे यहाँ पुल अमेजन के मेन रिजन में नहीं था इसलिए यहाँ पॉजिटिव कदम जरूर था लेकिन इस पुल ने जहाँ एक तरब दुनिया को हैरान कर दिया था इससे वहाँ दोनों खराब हो जाएंगे और दोस्तों अब आप समझ गएंगे कि आखिर क्यों मेजन नदी पर आज तक पूल नहीं बना दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आप याप वीडियो कहां से देख रहे हैं हमें कमेट में जरूर बताना